स्वागत है एक बार फिर से आप सभी तमाम साथियों का आपके अपने YouTube channel M S study talks पर। तो झारखंड छब्बीस सहायक आचार्य भर्ती से रिलेटेड तमाम जानकारी आपको इस चैनल के माध्यम से दी जाती है और लगातार आप लोगों का कमेंट्स आ रहा है कि सर सिक्स टू एट का जो पेपर वन का एग्जाम हो चुका है, इसके बाद पेपर टू, पेपर थ्री और पेपर फोर का जो एग्जाम होगा वो कब से स्टार्ट होगा, क्योंकि कल 29 जून 2024 को लास्ट एग्जाम हुआ है सभी स्टूडेंट्स का पेपर वन का, और उसके बाद जो है कल शाम से लेकर अभी तक जब वीडियो बना रहे हैं तब तक किसी भी तरह का कोई ADMIT CARD अभी तक स्टूडेंट का शो नहीं किया है और ना ही एग्जाम सिटी सेंटर कहाँ दिया है ये भी नहीं आ रहा है। तो बहुत लगातार मैसेज आ रहा है। तो इस वीडियो के माध्यम से बस उन स्टूडेंट्स और उन कैंडिडेट्स के लिए वीडियो है जिनका ये मैसेज आ रहा था। तो आप लोगों को बता दें कि जो आप लोगों का ADMIT CARD है वो कब तक आने की संभावना है इस वीडियो में बताएंगे। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा और जो चैनल पर पहली बार है चैनल को Subscribe कर लीजिएगा ताकि झारखंड में सहायक आचार्य भर्ती से रिलेटेड तमाम जानकारी आपको मिलता रहे। तो चलिए बताते हैं डिटेल्स में सब कुछ। झारखंड कर्मचारी चयन आयोग की तरफ से झारखंड प्रारंभिक विद्यालय प्रशिक्षित सहायक आचार्य क्लास सिक्स टू एट का पेपर टू, पेपर थ्री और पेपर फोर का एग्जाम ADMIT CARD और एग्जाम सिटी सेंटर कब दिया जाएगा। तो सबसे पहले आप लोग बता दें कि आप लोगों का जो सिक्स टू एट का एग्जाम होगा और 29 जून यानी कल के डेट तक 29 जून तक पेपर वन के जितने भी स्टूडेंट्स था, चाहे कोई भी भाषा के हो, सभी का एग्जाम कंप्लीट हो चुका है। अब अब क्लास सिक्स टू एट का पेपर टू और पेपर थ्री का एग्जाम पहले लिया जाएगा और इसके लिए जो ADMIT CARD और सिटी सेंटर होगा वो कब से रिलीज़ होगा तो आप लोगों को बता दें कि अगर आप लोगों ने क्लास वन टू फाइव का जो ADMIT CARD देखे होंगे या फिर इससे पहले जब एग्जाम लिया गया था लगभग एक से डेढ़ महीना पहले, तो उसमें हुआ क्या था कि जो पेपर वन, ठीक है, पेपर वन एग्जाम जैसे ही ख़त्म हुआ था, ख़त्म होने के लास्ट डे पे जो है यहाँ पे ADMIT CARD और सिटी सेंटर आ चुका था, ठीक है। तो इस हिसाब से अगर आप, आप लोगों को बता दें तो पेपर टू और पेपर थ्री, ठीक है, ये अभी तक इसका ADMIT CARD कल जैसे 29 तारीख को एग्जाम खत्म हो चुका है लेकिन अभी तक इसका ADMIT CARD नहीं आया है। तो आज 30 जून शाम तक आप लोग चेक कीजिएगा अपने अपने जेएसएससी के ऑफिशियल वेबसाइट पर अपने ADMIT CARD के सेक्शन में, तो आपको उस एग्जाम का सिटी कहाँ दिया रहेगा वो दे दिया जाएगा। और एग्जाम से जस्ट तीन दिन पहले आपको ADMIT CARD मिलेगा, लेकिन अभी आपको एग्जाम किस शहर में होगा ये आपको दे दिया जाएगा ताकि आप सही समय पर आप अपने शहर में जिस शहर में एग्जाम होगा वहाँ पे पहुँच सके। तो आज शाम तक ये आपको मिल जाएगा या फिर आपको कल मैक्सिमम चांस है आज ही, या तो फिर आपको कल तक ये जरूर मिल जाएगा आपका सिटी कौन सा रहेगा, क्योंकि जेएसएससी यहाँ पे जो है बहुत जल्द एग्जाम कराने को लेकर भी तत्पर है। और इससे पहले जब क्लास वन टू फाइव का एग्जाम हुआ था तो इसके आधार पर आप लोग बता रहे हैं कि जब लास्ट डेट एग्जाम हुआ था उसके जस्ट बाद ही जो है यहाँ पे ADMIT CARD और सिटी सेंटर आ गया था। तो इस हिसाब से क्लास सिक्स टू एट का भी या तो आज शाम तक या तो कल तक आप लोग को हर हाल में देखिएगा कि आप लोगों को ADMIT CARD जेएसएससी के ऑफिशियल वेबसाइट पर देखने को मिल जाएगा। बाकी एग्जाम कब से स्टार्ट होगा तो मैक्सिमम चांस है कि आप पाँच जुलाई के बाद ही ये एग्जाम होने की संभावना रहेगी, ठीक है। तो पाँच जुलाई तक आपके पास समय है और जो मेरे ख्याल से जिसको पहले दिया गया था उन्हीं के जो है पहले यहाँ पे एग्जाम लिया जाएगा और बाद में जिनका एग्जाम पेपर वन हुआ है उसको थोड़ा सा बाद में लिया जा सकता है। बाकी ADMIT CARD आ जाएगा तो आप लोगों को सब कुछ समझ में आ जाएगा। अपना अपना सिटी सेंटर चेक करते रहिएगा। तो इस तरह से आप लोगों को तमाम जानकारी मिलता रहेगा। चैनल के साथ बने रहिएगा। बहुत बहुत शुक्रिया।